नमस्ते सभी को, एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। और जैसे आपको पता है, हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर Guru Gorakhnath के ज्ञान को, Guru Gorakhnath की पद्धति को हम डिस्कस कर रहे हैं। गोरख पद्धति नामक ग्रंथ को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं और यहाँ पर चक्रों का विवरण हम पढ़ रहे हैं। आज का जो हमारा चक्र है वो है अनाहत चक्र। ये सारी वीडियो जो है वो छोटे-छोटे रूप में ही बना रहा हूँ ताकि देखने में ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत ना पड़े, चार पाँच मिनट छः मिनट तक, दस मिनट मैक्सिमम तक कंप्लीट हो जाए। तो जो आज का हमारा चक्र है वो है अनाहत चक्र। अनाहत चक्र के बारे में Guru Gorakhnath कहते हैं कि यह वह चक्र है जो हृदय कमल है, बारह अरों से युक्त। अरो मतलब बारह पदम जो दल हैं, वो एक पदम यानी कमल और उसके जो दल हैं, बारह दल हैं, बारह पंखुड़ियों वाला जो कमल है वो उसकी यहाँ पर कल्पना की गई है। और कहा है कि बारह अरों वाला जो ये कमल है ये पाप पुण्य से मुक्त है और जो इसको इस जीवन में पाप पुण्य के चक्कर में प्राणी तभी तक रहता है जब इस हृदय चक्र को जब तक वो नहीं जानता है। तो ये हृदय चक्र के बारे में कहा। और यहाँ पर इसका जो विवरण है, विवरण मैं थोड़ा सा यहाँ पर देता हूँ। तो इसका जो रंग बताया है वो हरे रंग का, ग्रीन कलर का जो हृदय चक्र है वो बताया जाता है। और बारह पंखुड़ियाँ हैं, इस पर क से लेके छह तक के वर्ण विद्यमान हैं, उपस्थित हैं इसकी पंखुड़ियों के ऊपर, और वो नाद सहित हैं। नाद सहित होने का मतलब होता है कि उसके ऊपर अंग की बिंदी, जो हमिंग साउंड है वो नाद है। जब मान लीजिए क है उसके ऊपर अंग लगता है कम, जो हमिंग हो गई है, तो उसको इस टाइप से उन बीज मंत्रों को चेंट किया जाता है। तो वो क से छ तक के बीज यहाँ पर विद्यमान हैं, उपस्थित हैं। और जो अभिमानी देवता शिव की यहाँ पर होने की बात की गई, यहाँ के अभिमानी देवता, यहाँ अभिमानी का मतलब है कि एक प्राउड फील करने वाले वो देव यहाँ पर अभिमानी शिव जो ईश्वर के स्वरूप हैं वो यहाँ पर उपस्थित हैं। और यहाँ की जो देवी, जो प्रोटेक्टर जो देवी है, जो योगिनी जो देवी है, वो काकिनी देवी जो यहाँ पर उपस्थित है। और इसी हृदय चक्र के साथ में यहाँ पर उपस्थित बाणलिंग नामक, बाणलिंग नामक यानी एक शिवलिंग का प्रतीक यहाँ पर माना गया है कि यहाँ पर शिव की उपस्थिति है जो बाण, बाणलिंग के रूप में है। और उसी के ऊपर एक छिद्र की के बारे में बताया गया है कि उस बाण लिंग के ऊपर एक छिद्र है, वह वहीं पर लक्ष्मी देवी का वास है।
लक्ष्मी देवी वहीं पर वास करती हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर कहा है। और इसका जो तत्व है वो वायु तत्व है। हृदय चक्र है तो वायु तत्व, जब हम श्वास लेते हैं अपने लंग्स का उपयोग करते हैं, पूरा परिसंचरण होने में भी वायु का ही पूरा रोल है। तो श्वसन क्रिया, परिसंचरण, ये सब वायु से ही होते हैं। तो वायु तत्व इसका मुख्य तत्व है। और धूम्र वर्ण में एक ट्रायंगल की परिकल्पना यहाँ पर की जाती है। इसका मुख्य बीज मंत्र जो है वो यम है। मूलाधार था लम, स्वाधिष्ठान था वम और मणिपुर था रम। यहाँ पर यम बीज है और इसकी पंखुड़ी पर क से छ तक के सारे वर्ण बने हुए हैं। वो सारी साउंड इसको इफेक्ट करती हैं। तो जब हम ये सारे बीज मंत्र जो हमारे मंत्र हैं, भगवान के नाम हैं, उसमें जो शब्द हैं वो सारे चक्रों को ही प्रभावित करते हैं। वायु इसका तत्व है, काकिनी देवी है और शिव यहाँ पर देवता है। बाण लिंग भी यहाँ पर उपस्थित है। शिव संहिता में पढ़ा था हमने, तीन लिंग उपस्थित हैं, एक हमारे मूलाधार चक्र में, एक हृदय चक्र में और एक आज्ञा चक्र में। ये तीन शिव की उपस्थिति है, शिव के तीन रूप भी आप मान सकते हैं। तो ये यहाँ पर बाण लिंग है और ये हृदय चक्र के बारे में बताइए। ये इमोशनल सेंटर है हमारा। जो हृदय चक्र है वो आध्यात्मिक है और भौतिक भी है। मतलब हमारी भावनाएं जो हैं वो भौतिक संसार से भी हमें जोड़ती हैं और आध्यात्मिक संसार से भी जोड़ती हैं। वही भावनाएं जो बंधन का कारण बनती हैं, वही भावनाएं जब आध्यात्मिक हो जाती हैं, यानी एक भक्त भक्ति मार्ग पर चलने वाले एक साधक की भावनाएं, वो भक्ति योग बन जाती है और वही मुक्ति का भी कारण बनती हैं। उनकी बस डायरेक्शन बदलनी होती है। तो यहाँ पर ये एक आध्यात्मिक चक्र भी है और भौतिक चक्र भी है। नीचे के जो चक्र हैं वो ज़्यादातर भौतिक हैं, लेकिन ये अब हृदय से ऊपर के जितने भी चक्र हैं वो आध्यात्मिक हैं। वो तो हृदय चक्र जो है वो भौतिक भी है और आध्यात्मिक, दोनों का कॉम्बिनेशन है। Guru Gorakhnath कहते हैं कि जब तक इस चक्र को जो नहीं जानता वही इस संसार में भटकता है। प्राणी तभी तक भटकता है जब इस चक्र की महत्व को समझ लेता है तो वो इस इन सारे जो जन्म मरण के से मुक्त हो जाता है। तो इस बारे में इस प्रकार से अनाहत चक्र के बारे में विवरण दिया हुआ है। इससे संबंधित कुछ भी समझ में ना आए, कुछ पूछना हो तो आप कमेंट में पूछें। बाकी की इन सारी सीरीज से रिलेटेड वीडियो आप देखें, और जिसका और ज़्यादा डीप इंटरेस्ट है तो एक शिव संहिता की पूरी प्लेलिस्ट अलग से बनी है जिसमें सेवेंटी सेवेंटी एट वीडियोस हैं, तो वो आप देख सकते हैं। उसमें भी पूरा kundalini चक्र और सब कुछ समझाया। इसमें भी बहुत गूढ़ रहस्य हैं, अभी बेसिक है ये। जिन्होंने शिव संहिता सुनी उनके लिए ये जाना पहचाना ज्ञान लग रहा होगा, लेकिन इसमें भी बहुत आगे बहुत गूढ़ रहस्य हैं। तो उन सबको डिस्कस करेंगे आगे की वीडियोज़ में। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सबका धन्यवाद, सबको नमस्ते, ओम शांति शांति शांति।